नमस्कार बच्चों, आज मैं सुमित्रानंदन पंत जी की कविता वे आँखें पर चर्चा करूंगी। तो आइए सबसे पहले मैं इनका जीवन परिचय पर चर्चा करती हूँ। सुमित्रानंदन पंत जी का जन्म उन्नीस सौ ईस्वी अल्मोड़ा जिले के कौसानी ग्राम में हुआ था। इनके पिता गुसाई दत्त था। इनके जन्म के बाद छः घंटे भी नहीं बीते थे कि इनकी माता का स्वर्गवास हो गया और ये मातृ स्नेह से वंचित रह गए। इनकी प्रारंभिक शिक्षा गांव में हुई। इसके बाद इन्होंने राजकीय हाई स्कूल अल्मोड़ा में नौवीं कक्षा तक पढ़ाई पूरी किए और वाराणसी चले गए। सन 1918 ईस्वी में पंत जी ने वाराणसी के जय नारायण हाई स्कूल से दसवीं की परीक्षा पास किए। सन 1921 ईस्वी में प्रयाग गए और मयूर सेंट्रल कॉलेज में दाखिला लेकर हिंदू बोर्डिंग हाउस में रहने लगे। सन 1921 ईस्वी में ही असहयोग आंदोलन का प्रारंभ और इनके विद्यार्थी जीवन का अंत हुआ। साथ ही इनके संघर्षमय जीवन का भी आरंभ हो गया। लोकायन नामक सांस्कृतिक संस्था के लिए विश्व प्रसिद्ध नर्तक उदय शंकर के साथ इन्होंने पूरे भारत का भ्रमण किए। इस संघर्ष काल में पंत जी गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी और श्री अरविंद घोष जैसे महान विभूतियों के संग संपर्क में आए, जिससे इनकी काव्य प्रतिभा को विकसित होने का सुअवसर प्राप्त हुआ। इनकी स्वर्ण किरण, स्वर्ण धूलि, उत्तरा आदि रचनाओं पर अरविंद जी का दर्शन का प्रभाव स्पष्ट देखा जा सकता है। सन 1950 ईस्वी में पंत जी आकाशवाणी से जुड़ गए। इनका पहला काव्य संग्रह प्रलय भी सन 1950 ईस्वी में प्रकाशित हुआ।
इन्हें कला और बूढ़ा चांद के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार तथा चिदम्बरा काव्य संग्रह के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ। सन उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्म भूषण की उपाधि से सम्मानित किया गया। इनकी रचना लोकायतन के लिए इन्हें सोवियत भूमि नेहरू पुरस्कार भी प्राप्त हुआ था। इनका निधन सन 1977 ईस्वी में इलाहाबाद में हुआ। इनकी प्रमुख रचनाएं वीणा ग्रंथि, पल्लव, गुंजन, युगांत, युगवाणी, ग्राभ्य, स्वर्ण किरण, स्वर्णधूलि, युगांतर, उत्तरा, रजत शिखर, शिल्पी, अतिमा, सौवर्णवाणी, कला और बूढ़ा चांद तथा लोकायतन है। इनकी काव्यगत विशेषता। पंत जी बचपन से ही भावुक और कल्पनाशील थे। प्राकृतिक सौंदर्य ने इन्हें हमेशा मोहित किया, लेकिन माँ के प्यार के लिए इनका मन हमेशा ललायित रहा। धीरे धीरे प्रकृति को ही इन्होंने हमेशा अपनी माँ बना लिया और प्रकृति सौंदर्य ने इन्हें कवि बना दिया। पंत जी प्रारंभ में एक सौंदर्य प्रिय कलाकार के रूप में सामने आए। यह सौंदर्य चेतना उन्हें प्रकृति से मिली थी। बाद में जीवन जगत में व्याप्त हलचल और संघर्ष से प्रभावित होकर वे यथार्थ धरातल पर उतरे। तब इनकी रचनाओं में यथार्थवादिता का चित्रण हुआ, परंतु इनका अपना स्वभाव इन्हें सदैव सौंदर्य एवं माधुर्यपूर्ण प्रकृति की ओर बढ़ने के लिए प्रेरित करता रहा। प्रकृति का स्वाभाविक चित्रण करने में पंत जी सर्वश्रेष्ठ हैं। तो बच्चों, ये थे इनका जीवन परिचय और इनकी कविता वे आँखें मैं नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगी। धन्यवाद।